प्रिवार के बारे में पढ़ेंगे कि प्रिवार कल कैसे थे और आज कैसे हैं? चलिए स्टार्ट करते हैं आओ फोटो एलबम देखे समीर फोटो एलबम देखते वे सोच रहा है क्या सोच रहा है? उसने सबसे पहले ये वाली पिक्चर देखी फोटो देखी ठीक है? अरे वा और बोलते हैं मूँ समीर क्या कहते हैं? अरे वा क्या फोटो तो हमारे पूरे की है इसमें है मेरे दादा-दादी ताउताई माँ पिताजी अजय अनु और मैं मैं कौन समीर ठीक है मेरी बुआ तब पढ़ाई के लिए कुरुक्षेत्र गई हुई थी तो इस फोटो को देखकर समीर कह रहा है कि इस फोटो में तो हम सभी है ठीक है तो इस परिवार में परिवार जैसा कोई परिवार रहता है तो इसके बारे में सोचना है और लिखना है चलिए आगे है ये फोटो देखी एक किसी की सादी की फोटो है सबसे पहले तो ये देखी चीतर देखकर अनुमान से लिखो की परिवार के इन सदश्यों की आयू कितनी होगी तो जो अंधाजे लगागा ठीक है आप खुद सोच सकते हैं कि वो कितने साल के होंगे ऐसे परिवार को क्या कहते हैं क्या कहते हैं इसे परिवार को बच्चो संयुक्त परिवार कहते हैं जिस परिवार में दादा दादी ताउ ताई चाचा चाचे बम्मे पापा और उनके उसको हम संयूक परिवार कहते है ठीक है चाचा की सादी अब समीर के चाचा की सादी है यह ठीक है यह फोटो तब की है जब मेरे चाचा की सादी हुई थी कितना मज़ा आया था शादी में ठीक है तो अब यह बताओ सोच कर लिखना है समीर के चाचा की साधी के बाद घर में जो नया सदश्य आया है समीर उसे क्या कहकर बुलाएगा बताओ चाचा के साथ जो उनकी वाइफ आएगी उसको क्या बुलाएगा समीर चाची अगर समीर की बुआ की साधी हो गई होती तो परिवार के सदस्यों की संख्या में क्या परिवर्दन आता साधी करके बुआ तो अपने ससुराल चली जाएगी तो सदस्य की संख्या एक सदस्य की संख्या घट जाएगी और चाचा की शादी हुई है तो एक सदश्य की संख्या बढ़ जाएगी क्योंकि उनकी वाइफ आएगी है ना पता करो अपनी दादी मा वज चाची से पता करो कि शादी से पहले वे कहां रहती थी उनसे पूछ कर उनके पुराने घरों के पते लिखो तुम किसी की शादी में गए ही होगे अब लिखो दुलहा दुलहन ने कैसे कपड़े पहन रखे थे यह आप देखते हो ना दुलहा क्या पहनता है शेरवाने या फिर कोड़ पहनते हैं है ना और दुलहन कैसे कपड़े पहनती है लहंगा चुनरी है ना अब शादी में तुमने क्या-क्या देखा, यह यहाँ पर बताना है, घर आई नन्ही परी, यह फोटो मेरी छोटी बहन खुशी के जनम के सवें की है, बाप रे कितना रोती थी वे सारा दिन, यह खुशी के, मतलब समीर की छोटी बहन, खीक है, उसके जनम की है यह तस्वीर, अब बताओ, समीर के परिवार में कौन सा नया सदश्य सामिल हो गया, कौन आया, खुशी, क्या पिछले कुछ वर्षों में तुम्हारे परिवार में भी किसी बच्चे ने जनम लिया है, खुशी के आने से समीर के घर में क्या-क्या बदलावाए होंगे बताओ, एक सदश् है ना, अब मा कौन से नये काम करेंगी, मा अब कौन से काम करेंगी, खुशी का काम करना पड़ेगा, है ना, मम्मी को, चल लिए, हमारा नया घर, देखिए, अब इस पिक्चर में कौन-कौन है, समीर है, समीर की मा है, उनके पिताजी है, और उनकी बहन खुशी है, यह सहर में रहने आए थे जब इनके पापा का गाउं के स्कूल से सहर के स्कूल में तवादला यानि ट्रांसफर हो गया तो उनको उनके साथ जाना पड़ा ठीक है तो अब उनका परिवार कैसा है एकल परिवार ठीक है एकल परिवार बच्चों वो होता है जिसमें मम्मी पापा और उनके बच्चे रहते हैं सिर्फ ठीक है वो एकल परिवार होता है और सहियुक्त परिवार मैंने क्या बताया जिस परिवार में दादा दादी, मम्मी पापा, ताई ताउजी और चाचा चाची और उनके बच्चे मिलकर रहते हैं उसको संयुक्त परिवार कहते हैं ठीक है तो ये चीजे आज हमने सिर्फ संयुक्त परिवार और एकल परिवार के बारे में पढ़ा है ठीक है आज के लिए सिर्फ इतना ही नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे आगे का चैप्टर ठीक है एक question और है, अब समीर के परिवार में कौन-कौन साथ रहते हैं, तो ये चीजे आपको लिखनी है, कौन-कौन साथ रहते हैं, ठीक है, तो ये आपका आज का काम है, मतलब इसको अच्छे से पढ़ना है, समझ के पढ़ना है, ठीक है, और जो question मैंने यहां बताए हैं, वो आप द्यान से सोच-सोच के करने की पोसित करना, लिखना नहीं है अभी, description box में आपको questions के answer मिलेंगे, ठीक है, उसके बाद लिखना है, ठीक है, चलिए